हे मेट्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Celluloid Paradise में। आज The Batman के बारे में फाइनली मैं डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ। तो एक स्पॉइलर अलर्ट ज़रूरी है, 110% का स्पॉइलर अलर्ट देते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक ही वीडियो में सारी बातें डिस्कस करना मेरे लिए तो पॉसिबल नहीं है, तो आज मैं कहानी सम अप करूँगा, कहानी समराइज़ करते हैं। आज पूरी कहानी डिटेल में मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ये आप लोग जानते हैं। अगर मैं ही पूरी कहानी बता दूँ तो आप लोगों का फिल्म देखने का मज़ा बिगड़ जाएगा। तो जो मेन प्लॉट है वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा। गाइस, मूवी बहुत ही ऑसम है, लेकिन शायद अभी हमारे इंडिया में इस मूवी को उतना पसंद नहीं किया गया है। लेकिन ये मूवी एक क्लासिक लेवल की मूवी बन चुकी है। ये मूवी आगे बहुत सराही जाएगी, 10 साल 20 साल बाद फ्यूचर में इस मूवी को काफ़ी पसंद किया जाएगा। लेकिन कुछ कारणों की वजह से फ़िलहाल शायद इंडिया में बॉक्स ऑफिस पर ये इतना कमाल नहीं दिखा पा रही है। मूवी की शुरुआत बैटमैन और रिडलर इन दोनों के ही नज़रिए से होती है। रिडलर एक जगह पर नज़र रखे हुए है और बैटमैन भी शहर पे नज़र जमाए हुए है। रात का वक्त है, कब कहाँ कौन सा क्रिमिनल कुछ हरकत कर दे, इस नज़र में बैटमैन है और रिडलर की नज़र शहर के मेयर पे है। तो इन दोनों के नज़रिए को मिक्सअप करके मूवी की शुरुआत हुई है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ब्रूस वेन यानी बैटमैन शायद एक डायरी मेंटेन करता है जिसमें वो अपने बैटमैन एडवेंचर्स के बारे में लिखता है। तो वो जब नरेट कर रहा होता है तो हमें यानी ऑडियंस को ये पता चलता है कि बैटमैन का अपीयर हुए 2 साल हो चुके हैं। वो 2 साल से ब्रूस वेन 2 साल से पिछले 2 साल से वो शहर में अपराधियों के ख़िलाफ़ एक्टिव है, लेकिन वो इतने बड़े लेवल में एक्टिव नहीं है। वो जो छोटे मोटे अपराध है उन अपराधियों के ख़िलाफ़ वो फ़िलहाल एक्टिव है। ब्रूस वेन ये बताता है कि शहर काफ़ी बड़ा है और हर जगह वो नहीं हो सकता है। तो ये जो अनचेन्ड क्रिमिनल्स हैं, अनऑर्गेनाइज्ड जो क्रिमिनल्स हैं, ज़्यादातर रॉबर्स, चोर उचक्के जो किसी को भी लूटने की फिराक में रहते हैं, उनके अंदर अब धीरे धीरे बैटमैन का डर बैठ गया है। ब्रूस वेन ये भी बताता है कि अब आकाश पर बैट का सिंबल आता है, तब उसे पता चलता है कि कहीं पर बैटमैन की ज़रूरत है। मूवी में करंट ईयर इतना स्पेसिफिक नहीं दिखाया गया है, लेकिन आ, महीना है अक्टूबर। ये कहता है कि अक्टूबर महीना है और मूवी ख़त्म होते होते नवंबर पहुंच जाता है। तो ये एक डेढ़ महीने के इवेंट्स हैं। ब्रूस वेन को रातों को नींद अब आती नहीं है, बिना गश्त लगाए वो सो नहीं पाता है, इसलिए हर रात वो निकल आता है बैटमैन बनकर। और कभी-कभी उसे अगले दिन याद नहीं रहता है कि पिछली रात को क्या हुआ था एग्जैक्टली। उसे बहुत ध्यान लगाना पड़ता है तब जाकर उसे याद आता है। तो इसलिए वो फ़िलहाल एक टेक यूज़ कर रहा है। वो अपने आँखों पर लेंस लगाता है जिसमें वीडियो रिकॉर्डर होता है, तो सारी चीज़ें, सारे इवेंट्स रिकॉर्ड होते रहते हैं जो बाद में वो अपने बेसमेंट में जाकर देखता है, तब उसे पता चलता है कि एक्चुअल में रात में क्या-क्या हुआ था।
तो आसमान में बैट का सिंबल देखकर दो क्रिमिनल्स तो क्राइम खुद ही रोक देता है डर की वजह से, और एक रेलवे मेट्रो रेलवे स्टेशन पर एक पैसेंजर को कुछ गुंडे घेर लेते हैं। वहाँ पर फाइनली बैटमैन अपीयर होता है और उनकी काफ़ी धुलाई करता है, और उनमें से एक जब पूछता है कि तुम आखिर कौन हो, तब ये कहता है कि I am vengeance. तो शहर में बैटमैन से इसे अब तक इतना बुलाया नहीं गया है। जो हाई लेवल क्रिमिनल्स हैं, जो ऑर्गेनाइज्ड सिंडिकेट है क्रिमिनल्स का, वो लोग इसे अभी भी वेंजेंस ही बुलाते हैं, जो बाद में हमें दिखाया जाता है। और इसको हल्के में ले रहे हैं, इतना सीरियसली वो लोग ले नहीं रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ये उनका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। और दूसरी तरफ रिडलर एक्टिवेट हो चुका है और वो अपना पहला मिशन पूरा करने की कोशिश में है, और उसका मिशन ये होता है कि वो मेयर को मारना चाहता है। तो इलेक्शन आ रहे हैं और न्यूज़ देख रहा होता है फ़िलहाल का मेयर, जिसको उसके ही घर में रिडलर मार देता है और बैटमैन के लिए क्लूज़ छोड़ता है। ये रिडलर कैरेक्टर एक्चुअल में कैसा है इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है। तो ये खून करने के बाद क्लूज़ छोड़ता है बैटमैन के लिए और पुलिस के लिए। रिडलर को पुलिस पर तो इतना भरोसा है नहीं, लेकिन वो बैटमैन के लिए क्लूज़ छोड़ता है। क्यों छोड़ता है ये मैं थोड़ी देर में आऊँगा इस पर। सो रिडलर मेयर को मार चुका होता है और उसका अंगूठा काट के वो ले गया है। और क्राइम सीन पर officer Gordon, police officer Gordon, वो फ़िलहाल कमिश्नर नहीं बने, वो बैटमैन को अलाउ करता है आने के लिए। बाकी ऑफिसर्स इस बात को इतना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन गॉर्डन की वजह से वो लोग बैटमैन को मना भी नहीं कर पाते हैं। तो गॉर्डन बैटमैन को इनवाइट करता है क्राइम सीन पर और बैटमैन वहाँ पहुँचता है और ये क्लूज़ देखता है। वो उसके लिए पहेलियाँ रख के जाता है रिडलर, तो वो पहेलियों को बैटमैन देखता है और सॉल्व भी करने लगता है धीरे धीरे। तो वहाँ पर फिर कमिश्नर भी आते हैं और कमिश्नर को बिल्कुल पसंद नहीं आता है कि बैटमैन क्राइम सीन पर है और उसका गॉर्डन के साथ थोड़ा सा मतभेद हो जाता है, लेकिन गॉर्डन की वजह से वो बैटमैन को कुछ नहीं करता है। क्राइम सीन को पूरी तरह से देखने के बाद बैटमैन वहाँ से चला जाता है। वो अपने घर में आता है, अपने बेसमेंट में उसने अपना एक ऑफिस जैसा बना रखा है, सेटअप है उसका। वहाँ पर वो लेंसेज उतार के रिकॉर्डिंग्स देखने लगता है। अल्फ्रेड भी आता है वहाँ पर और दोनों मिलकर देखते हैं वो फुटेजेस और रिडलर के द्वारा छोड़े गए क्लूज़ पर डिस्कशंस करते हैं। रिडलर के क्लूज़ डिकोड करने के बाद ब्रूस वेन को ये पता चलता है, एक तस्वीर मिलती है गॉर्डन और बैटमैन को कि मेयर एक लड़की के साथ कैरमाइन फैल्कॉन के क्लब में, बार में वो मौजूद था। तो वो लड़की कौन है ये पता लगाने के लिए बैटमैन वहाँ जाता है और वो लड़की भी फ़िलहाल गायब होती है और वो लड़की होती है सेलिना काइल की रूममेट। सेलिना काइल वहाँ उसी क्लब में काम करती है। तो बैटमैन उसका पीछा करता है और उसके अपार्टमेंट में उसे वो लड़की दिखती है। सेलिना काइल ही कैट वुमन भी है। वो कैट वुमन बनकर रात को रॉबरी करने निकलती है।
वो रॉबरी करने मेयर के घर में ही जाती है जहाँ पर खून हुआ था उसी क्राइम सीन पर, और वहाँ पर वो एक लॉकर खोलती है जहाँ पर बैटमैन भी पहुँच जाता है। तो वहाँ पर बैटमैन को पता चलता है कि कैट वुमन यानी कि सेलिना काइल उस लॉकर में से अपनी रूममेट के पासपोर्ट निकाल रही हैं। उस लॉकर में उस लड़की के पासपोर्ट और कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो सेलिना निकालने जाती है। तो मतलब मेयर नहीं चाहता था कि वो लड़की शहर छोड़कर भाग जाए, तो उस लड़की को कुछ राज पता होते हैं। तो बैटमैन सेलिना को कन्विंस करता है कि वो उसकी मदद करे और दोनों उस लड़की से बात करने के लिए उसके अपार्टमेंट में जाते हैं, लेकिन तब तक वो लड़की गायब हो चुकी होती है। अपनी दोस्त की मदद करने के लिए, बचाने के लिए सेलिना बैटमैन का साथ देने के लिए तैयार हो जाती है। बैटमैन सेलिना को भी वो रिकॉर्डिंग करने वाले लेंसेज देता है और प्लान ये होता है कि नेक्स्ट सेलिना कैरमाइन फैल्कॉन के पेंगुइन के क्लब में जाएगी और वहाँ पर जितने भी शहर के बड़े-बड़े लोग आते हैं उनको बैटमैन देखेगा और उनकी बातें सुनने की कोशिश करेगा और सेलिना कोशिश करेगी उन लोगों से अपने रूममेट के बारे में उगलवाने की। इन सब के बीच रिडलर का अगला शिकार बन जाता है कमिश्नर। पुलिस कमिश्नर को ही रिडलर मार देता है और फिर से दोबारा क्लूज छोड़ता है बैटमैन के लिए। सो रिडलर एक के बाद एक खून करता जाता है और क्लूज छोड़ता जाता है। तो रिडलर का मकसद ये होता है कि एक ऐसा राज है छुपा हुआ है इस गोथम शहर के अंदर जिसको वो सबके सामने लाना चाहता है और इसके लिए वो बैटमैन के थ्रू अपना मिशन चैनलाइज करता है। गोथम शहर अभी भी अंडर डेवलप दिखाया गया है। शहर के कई जगह अभी भी खंडहर जैसे हैं, डेवलपमेंट नहीं हुई है। पूरा शहर ड्रग्स और नशे के गिरफ्त में है, क्रिमिनल्स का दबदबा है, कानून जैसी कोई चीज़ नहीं है, सारे पुलिस ऑफिसर करप्ट हैं, कार्माइन फैल्कॉन और पेंगुइन के जेब में रहते हैं। तो पूरा समाज एक भ्रष्ट हो चुका है, कानून व्यवस्था भ्रष्ट हो चुकी है, तो पॉलिटिशियंस भी क्रिमिनल्स के जेब में होते हैं। तो एक पूरी तरह से करप्टेड और एक बिकी हुई, अपना ज़मीर बेची हुई शहर है, शहर के सारा सिस्टम है, ये दिखाया गया है मूवी में। अच्छे लोग और सच्चे लोग डरे हुए हैं, आ, वो कुछ बोलते नहीं हैं और क्रिमिनल्स अपने हिसाब से मनमानी करता जा रहा है। तो बैटमैन के आने से थोड़ी बहुत उम्मीद जागी है और बैटमैन को देखकर ही एक्चुअल में रिडलर इंस्पायर होता है और वो रिडलर बनता है और वो अपना मिशन शुरू करता है। रिडलर होता है एडवर्ड नैस्टन, वो थोड़ा सा सनकी है, वो बैटमैन और उसको एक टीम मान के काम करते रहता है और उसके प्लानिंग के हिसाब से ही बैटमैन भी अपने मूव्स लेता है। तो रिडलर ही सच्चाई बाहर लाता है और सच्चाई ये है कि ब्रूस वेन के फादर थॉमस वेन ने 20 साल पहले एक ट्रस्ट की शुरुआत की थी और उन्होंने शहर के सबसे पुराने और बड़े अनाथ आश्रम में जाकर ये वादा किया था कि उस ट्रस्ट की मदद से वो शहर को दोबारा बनाएंगे, शहर के डेवलपमेंट्स के काम करेंगे। लेकिन उस अनाथ आश्रम के मीटिंग के कुछ दिनों बाद ही थॉमस वेन और मार्था when की मौत हो जाती है और वो डेवलप डेवलपमेंट्स के काम रुक जाते हैं। लेकिन वो ट्रस्ट चलता रहता है और उस ट्रस्ट में ये क्रिमिनल्स, ये बड़े-बड़े ऑफिसर्स, पुलिस के लोग, सब लोग कब्जा जमा लेते हैं और ट्रस्ट में जितने पैसे आते हैं वो इस क्राइम सिंडिकेट में यूज़ होते हैं।
इस पूरे क्राइम सिंडिकेट का बॉस होता है कैरमाइन फैल्कॉन, जिसके लिए काम करता है पेंगुइन और बाकी सारे लोग। और कैरमाइन फैल्कॉन की ही बेटी होती है सेलिना काइल, लेकिन उस बात को फैल्कॉन को भी याद ही नहीं होता है। तो ये काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें हैं जो इस मूवी को ज़्यादा डार्क बनाती है। मूवी का एक एंगल ये भी है कि मार्था वेन के माँ ने अपने पति को ही मार दिया था, लेकिन उस बात को छुपाया गया था, जिससे बाद में एक रिपोर्टर को पता चलता है और वो रिपोर्टर थॉमस वेन को ये धमकी देता है कि वो उस बात को सबके सामने लाएगा। थॉमस वेन अपनी बीवी की रेपुटेशन को बचाने के लिए, अपनी फैमिली के रेपुटेशन को बचाने के लिए उस रिपोर्टर को समझाने की कोशिश करता है, पैसे भी ऑफर करता है, लेकिन वो रिपोर्टर मानता नहीं है। फिर थॉमस वेन कैरमाइन फैल्कॉन की मदद मांगते हैं क्योंकि दोनों दोस्त होते हैं, और कैरमाइन फैल्कॉन इस बात का फ़ायदा उठाकर उस रिपोर्टर को मार देता है, जिसकी वजह से थॉमस वेन को काफ़ी मेंटली बुरा लगता है उन्हें, क्योंकि थॉमस वेन ये नहीं चाहते थे कि रिपोर्टर को मार दिया जाए, वो ये चाहते थे कि कैरमाइन फैल्कॉन उसे डराए और डरा धमका कर कन्विंस करे ये सब बातें पब्लिक ना करने के लिए। लेकिन जब रिपोर्टर को मार दिया जाता है तो थॉमस वेन को गिल्ट होता है और वो ये कहते हैं कि वो पुलिस को जाकर सब कुछ बता देंगे। उसी के कुछ दिनों बाद उन दोनों की मौत हो जाती है, थॉमस वेन और मार्था वेन की। तो ये भी एक कन्फ्यूजन में रखा गया है, एक सस्पेंस में रखा गया है, क्या कैरमाइन फैल्कॉन ने ही उन दोनों को मरवाया था या फिर किसी रैंडम क्रिमिनल ने उन दोनों को डरते हुए मार दिया। तो ये एक सस्पेंस फिल्म के आखिर में भी बरकरार रहता है। रिडलर के ही वजह से पुराने इस राज के ऊपर से पर्दा उठता है और रिडलर एक के बाद एक अपना शिकार करता जाता है। आखिर में वो खुद ही खुद को अरेस्ट भी करवाता है। और रिडलर का एक बहुत बड़ा प्लान भी होता है मास डिस्ट्रक्शन का। वो क्या होता है मैं आप लोगों को यहाँ पर नहीं बताऊंगा। आप लोगों ने मूवी देख ली है तो आप लोगों को पता होगा ही, और अगर अभी भी नहीं देखी है और आपके नज़दीकी सिनेमा घर में अगर ये मूवी अभी भी चल रही है तो जाइए और ज़रूर देखिए, ये मूवी मिस मत कीजिएगा। बैटमैन और रिडलर को काफ़ी सिमिलर रखा गया है, लेकिन मूवी ख़त्म होते होते बैटमैन को समझ में आ जाता है कि उसे आखिर कौन सा रास्ता चुनना है और क्या करना है। इस मूवी में जो गॉथम शहर दिखाया गया है वो मुझे बहुत अच्छा लगा, उसके ऊपर मैं अगले वीडियो में बात करूंगा। और मूवी को लेकर काफ़ी सारी बातें हैं जो इसी वीडियो में कंप्लीट करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, मैं और वीडियोस बनाऊंगा बैटमैन मूवी के ऊपर। ब्रूस वेन क्यों बैटमैन बनता है, क्यों वो बैट को सिंबलाइज करता है, ये इस मूवी में दिखाया नहीं गया है। उसने इतने सारे मार्शल आर्ट्स कहाँ सीखे, कहाँ ट्रेनिंग ली, इन सब के बारे में कुछ भी नहीं दिखाया गया है। मैं उम्मीद करूँगा कि आगे जो पार्ट्स आएंगे उनमें ये सब दिखाया जाएगा। बैटमैन को लेकर डायरेक्टर मैट रीव्स का टेक मुझे अच्छा लगा, अलग टेक है, पिछली मूवीज से काफ़ी अलग है, इसलिए मुझे बहुत पसंद आया। और इसी वजह से शायद मासेस ऑडियंस को ये मूवी इतनी पसंद नहीं आएगी, लेकिन मूवी बहुत ज़बरदस्त है, आप लोग ज़रूर देखिए, मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा। मैं अगले वीडियो में मूवी के अदर एस्पेक्ट्स को लेकर आप लोगों के पास फिर से आऊँगा। और अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपनी मूवी बडीज़ के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं अगला वीडियो लेकर वापस आ रहा हूँ, तब तक के लिए अपना अपना ख्याल रखिए। Have a great time, thank you so much.